हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल MARKET GYAN में। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं yes bank के बारे में। देखो, दो अपडेट आई हैं, बेहतरीन अपडेट है yes bank के लिहाज से। नंबर वन, केयर की तरफ से रेटिंग आई है yes bank की, पॉजिटिव है नेगेटिव है, क्या कुछ व्यू पॉइंट है वो डिस्कस करेंगे। सेकंड है, आनंद राठी ने yes bank को कवर किया है और टारगेट दिए हैं बेहतरीन, जो सबको फेल कर रहे हैं, कोटक वगैरह सबकी एनालिसिस को इन्होंने खारिज करके अपसाइड के टारगेट दिए हैं। तो ये दोनों रिपोर्ट पर नज़र डालेंगे और देखेंगे कि क्या कुछ सिनेरियोज यहाँ से बनते हुए नजर आ रहे हैं, क्या यहाँ से माहौल पॉजिटिव है या फिर नेगेटिव है। वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, अच्छी लगे वीडियो तो एक लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तेईस रुपये इकतालीस पैसे की क्लोजिंग के साथ आज point three eight percent negative movement के साथ yes bank की क्लोजिंग हुई है हफ्ते के दूसरे दिन। 23.84 का हाई था, 23.35 का लो था, 23.41 पर क्लोजिंग है। यानी कि कोई बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी देखने को नहीं मिली, लेकिन फिर भी क्लोजिंग आपको नेगेटिव ही देखने को मिली है। पिछले पाँच दिनों का सिनेरियो लगभग थोड़ा सा पॉजिटिव है, लगभग दो परसेंट के आसपास। एक महीने में चार परसेंट के नेगेटिव रिटर्न्स हैं, छः महीने में point one seven negative, Y T D तीन परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न्स हैं और एक साल में अब केवल छब्बीस परसेंट के रिटर्न्स नज़र आ रहे हैं। यानी कि ओवरऑल अगर देखा जाए तो रिटर्न्स बिल्कुल एवरेज हैं या उससे भी कम, क्योंकि इस टाइम फ्रेम में मोस्टली स्टॉक ने रिटर्न्स बनाकर दिए हैं। जितने भी हम लोग इस चैनल पर स्टॉक्स को कवर करते हैं, चाहे वो फिर I R F C हो, आर बी एन एल हो, सुजलॉन हो, ठीक है, सुजलॉन को भी हम लोग कवर करते हैं, जी टी एल को भी कवर करते हैं, जी टी एल हो, I R E D A हो, या फिर और भी स्टॉक्स हो जिनको हम लोग फ्रीक्वेंटली कवर कर रहे हैं चैनल पे, सब ने इस टाइम फ्रेम में रिटर्न्स दिए हैं। yes bank ने छब्बीस दिए हैं, जो कि काफ़ी हद तक कम है। सबसे पहले पहली खबर दिखाता हूं जो कि है रेटिंग से रिलेटेड। यहाँ पर देखो, मैं हमेशा से आपको बोलता हूँ, आज भी बोल रहा हूँ, प्री मार्केट में ही ये न्यूज़ आ जाती है। आप चाहें यहाँ पर देख लो, इसका नोटिफिकेशन में ऐड कर लो, जैसे भी है, मार्केट टुडे या बिजनेस टुडे करके आपको रिपोर्ट मिल जाती है प्री मार्केट में ही। उसमें क्या होता है, स्टॉक इन न्यूज़ नज़र आ जाती है। P N Gadgil, Yes Bank, Tata Steel, Torrent Power, J K Tyres, P S L and यहाँ पर इंडो काउंट देखने को मिल रहा है। इन सब स्टॉक्स के पर्टिकुलर रीजंस हैं, हाईलाइटेड स्टॉक्स होने की जो रीजंस है वो मेंशन है। मैं आपको केवल yes bank का जो सिनेरियो दिखाता हूँ कि आज ये हाईलाइटेड स्टॉक क्यों है।
रेटिंग एजेंसी केयर यानी कि केयर रेटिंग एजेंसी की तरफ से yes bank को कवर किया गया। इससे पहले मूडीज़ ने आपने देखा होगा, मॉर्गन स्टैनले ने कवर करा था, मूडीज़ ने कवर करा था, अब केयर ने कवर करा है। और इन्होंने जो इनके इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड्स हैं, वेजल थ्री टायर बॉन्ड्स हैं, उनकी रेटिंग को अपग्रेड कर दिया है, केयर ए प्लस रेटिंग दे दी है और ये स्टेबल रेटिंग दे दी है। और यहाँ से इनके जो सीओडी यानी कि सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट्स की केयर ए वन पॉजिटिव यानी कि बेहतरीन रेटिंग जो है वो दी है। ए प्लस की रेटिंग और ए वन प्लस की रेटिंग यहाँ पर असाइन कर दी गई है केयर की तरफ से, जो कि बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव माहौल क्रिएट करने वाला है yes bank के लिए। आज उतना इम्पैक्ट शेयर पर नहीं पड़ा है क्योंकि बहुत सारे ब्रोकरेज हाउसेज ऑलरेडी अपना जो गेम है वो खेल चुके हैं yes bank को नीचे लाने के लिए। किसी ने तो 19, किसी ने 20, किसी ने 16, तो किसी ने तो 13 के भी टारगेट दे दिए हैं। लेकिन जब इम्प्रूवमेंट कॉन्टिन्यूसली फाइनेंशियल्स में आ, साथ के साथ रेटिंग एजेंसी इनकी आ, जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं उनकी रेटिंग को कॉन्टिन्यूसली इम्प्रूव कर रहा है। फिर अगर आप और चीज़ें भी देखोगे हायर साइड पर ही हैं, लेकिन फिर भी अगर ब्रोकरेज हाउसेस को गिराना चाहें तो इम्पैक्ट तो पड़ता ही है। लेकिन यहाँ पर अब yes bank को कवर किया है आनंद राठी ने, और इनकी हेडलाइन में आपको पता चल गया होगा कि यहाँ पर सिनेरियो इन्होंने बेहतरीन क्रिएट कर दिया है। इकतीस रुपए के टारगेट दे दिए हैं, थर्टी वन रुपीस के टारगेट दे दिए हैं, यानी कि यहाँ से लगभग आपको बत्तीस परसेंट का अपसाइड देखने को मिल रहा है, थर्टी टू परसेंट का अपसाइड, जो कि बहुत ज़्यादा है। बात करते हैं कि चीज़ों के बारे में। आनंद राठी ने yes bank को कवर किया, तीस परसेंट से ज़्यादा आने वाले छः महीने में एक्सपेक्ट किया जा रहा है। यहाँ से आप एक एक चीज़ें देखते चलना। आ, यहाँ पर आ, देखा जाए तो देखो Yes Bank full service commercial bank है और आपको ये टॉप टेन की लिस्ट में देखने को मिलती है। बेसिकली अभी जो है रिटेल, एमएसएमई और कॉर्पोरेट क्लाइंट्स को इन्होंने फोकस में लिया हुआ है। डिजिटलाइजेशन पे सबसे ज़्यादा फोकस हुआ है और इनके जो रिप्रेजेंटेटिव ऑफिस हैं वो अबू धाबी और IFSC banking unit Gujarat international finance tech city में भी आपको देखने को मिलती है, यानी गिफ्ट सिटी में देखने को मिलती है, जो कि आजकल बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड है। मंडे को यानी कि रेटिंग एजेंसीज की तरफ से, केयर रेटिंग एजेंसीज की तरफ से इनकी रेटिंग को रीएफएम करके पॉजिटिव और ज़्यादा कर दिया है, हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। yes bank ने एक सिग्निफिकेंट टेक्निकल डेवलपमेंट दिखाया है। ऑलरेडी ये बियरिश ट्रेंड लाइन में आपको नज़र आ रहा है और हल्का फुल्का ड्रॉप आपको यहाँ पर चार्ट के थ्रू नज़र आ रहा है, लेकिन यहाँ से ओवरऑल चीज़ें जो हैं वो पॉजिटिव हैं।
यहाँ पर आप देख पा रहे हो such a retest often indicates that the trend line once a resistant is now acting as a support. यानी कि पहले क्या था कि जो लेवल्स पहले रेजिस्टेंट की तरफ थे वो अब सपोर्ट में कन्वर्ट होते हुए नजर आ रहे हैं। इनका डायरेक्शन भी रिवर्स हुआ है ट्रेंड लाइन में। बाकी अगर हम यहाँ पर मेन चीज़ देखते हैं वो क्या है, तो आरएसआई देखो, आरएसआई अभी भी शेयर का काफ़ी ज़्यादा न्यूट्रल या फिर ओवरसोल्ड की तरफ नज़र आएगा। yes bank अभी जो रेंज चल रही है वो कितनी चल रही है, तेईस से चौबीस की रेंज में, या फिर अगर ऐसा ही सिनेरियो चला तो तेईस से भी नीचे जाएगा। टारगेट कितना बन रहा है, इकतीस रुपये का, आनंद राठी के एनालिस्ट का मानना है। थर्टी वन का टारगेट आपको यहाँ पर नज़र आ रहा है। एक स्टॉप लॉस स्पेसिफिक बताया ना उन्नीस ना बीस, उन्नीस रुपये पिचहत्तर पैसे, आप उन्नीस का लेके चल सकते हो टू बी प्रिसाइज, ठीक है। तो यहाँ पर टारगेट इन्होंने इकतीस के साथ साथ स्टॉप लॉस मेंटेन करने की सलाह दी है। और आगे अगर आप देखते हो तो बहुत सारी चीज़ें या बहुत सारे यहाँ पर आप देखते हो तो सिनारियोज लाइंड अप हैं। सबसे पहले प्रमोटर्स मिलेंगे या फिर नहीं मिलेंगे, कब मिलेंगे, ये सबसे बड़ा सिनेरियो। दूसरा है इक्यावन परसेंट का स्टेक जो कि इसी से रिलेटेड है। थर्ड है एसबीआई का स्टेक, ठीक है। ये कुछ चीज़ें हैं जो कि आपको आने वाले टाइम में yes bank को देखने को मिलेंगी और ये मेजर चीज़ें हैं जो कि इम्पैक्ट करेंगी शेयर के प्राइस को। तो मैंने सारी चीज़ें कवर कर ली बहुत ही जल्दी और सारी जितनी भी चीज़ें हो सकती थी मैंने आपको बताने का ट्राई किया है। अगर आप अभी तक वीडियो में बने हो तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को एक लाइक करिए, सो that मैं ऐसे यूज़फुल कंटेंट आपके लिए टाइमली लाता रहूँ। और मैंने ऑलरेडी I R F C और सुजलॉन पर वीडियो अपलोड करी हुई है, जाके ज़रूर देखना, वहाँ भी हम लोगों ने स्पेसिफिक लेवल्स के बारे में बात करी है। धन्यवाद।